दोस्तों, आप सबका स्वागत है FINANCIAL ADDA यूट्यूब चैनल में। सो, आज का दिन था क्रूड ऑयल का। सुबह से crude oil crude oil के बारे में हम सुन रहे थे। So now crude oil is negative. So technically आप जाकर क्रूड ऑयल को परचेज कर सकते हैं फ्रॉम ऑयल एक्सप्लोरर्स और वो आपको साथ में पैसे भी देंगे, राइट? नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं है, ये सच नहीं है। I think आज का दिन वर्स्ट है फाइनेंशियल जर्नलिज्म में, जहां पर हमें इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन फैलाई जा रही है। सो, हम समझना होगा कि क्या कॉन्सेप्ट है बिहाइंड क्रूड ऑयल के पीछे, क्या प्राइसेस के पीछे क्या कॉन्सेप्ट है कि क्यों ये नेगेटिव गए, ठीक है। सो, हम चलते हैं सीएमई की वेबसाइट में। सीएमई जो हमारा एक एक्सचेंज है जहां क्रूड ऑयल के कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड होते हैं। सीएमई की फुल फॉर्म है शिकागो मर्केंटाइल एक्सचेंज, जहां पर क्रूड ऑयल के कॉन्ट्रैक्ट जो होते हैं ट्रेड होते हैं, ठीक है। और जो कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड होते हैं ना, वो होते हैं WTI crude oil, ठीक है। WTI crude oil जो है वो US based US based crude oil है, और क्रूड ऑयल जिसे हम फॉलो करते हैं और फॉर बेंचमार्क वो होता है ब्रेंट क्रूड ऑयल। सो अगर हम देखें सीएमई की वेबसाइट को, तो जो कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड हो रहे हैं ना, वो डिफरेंट मंथ्स के कॉन्ट्रैक्ट है। ये सारे फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स हैं और फ्यूचर डिलीवरेबल कॉन्ट्रैक्ट है, मतलब इनकी फ्यूचर में डिलीवरी होएगी, ठीक है। और जो कॉन्ट्रैक्ट लेटेस्ट कॉन्ट्रैक्ट है ना, वो ड्यू है फॉर डिलीवरी के लिए मई कॉन्ट्रैक्ट, जिसकी डिलीवरी होनी है ट्यूसडे, मतलब आज, ठीक है। और जो कॉन्ट्रैक्ट डिलीवर होना था आज, वो काफी तेज गिरने लगा और वो नेगेटिव चला गया, गिरता इतने तेज गिरा कि वो नेगेटिव ही चला गया। And I think it close around minus thirty seven dollar या थर्टी एट डॉलर के आसपास वो नेगेटिव गया। बट अगर आप अदर कॉन्ट्रैक्ट्स को देखें, वो अभी भी पॉजिटिव है। क्यों? बाकी कॉन्ट्रैक्ट जो है ना, उनकी डिलीवरी अभी नहीं होनी, इसीलिए वो अभी पॉजिटिव हैं। तो जानते हैं हुआ क्या? Due to coronavirus overall जो बिजनेस एक्टिविटी है ना, वो यूएस की, वो गॉन डाउन हो चुकी है, मतलब इस टाइम सारा कुछ यूएस में भी बंद है, ठीक है। और जो कॉस्ट ऑफ रेंटिंग है ना, वो काफी तेजी से ना बिल्कुल हलचल आ गई है कॉस्ट ऑफ रेंटिंग में, जो जहां पे ऑयल रेंट के लिए, मतलब जिस बैरल में जो ऑयल को स्टोर करते हैं ना, वो स्पेस कम रह चुकी है। अब स्पेस कम है, इसीलिए ऑयल की जो रेंटिंग है ना, उसमें पैसा वो लोग ज्यादा मांग रहे हैं ऑयल को स्टोर करने के लिए। सो, कोई भी क्रूड ऑयल की ना अब डिलीवरी नहीं लेना चाह रहा। अब जैसे कि आज डिलीवरी होनी थी मई कॉन्ट्रैक्ट की, ठीक है, अब कोई भी क्रूड ऑयल की डिलीवरी नहीं लेना चाह रहा। अब because कोई भी डिलीवरी नहीं ले रहा और जो कॉन्ट्रैक्ट ओपन है एक्सचेंज में, उसमें बायर है, उसमें पहले से ही बायर है जिन्होंने ये पोजीशन अपनी ली हुई है। अब उन्होंने क्या डिसाइड करा, वो स्क्वायर ऑफ करते हैं अपनी पोजीशन को, या तो वो स्क्वायर ऑफ करते हैं या उन्होंने रोल ओवर करने का सोचा कि अपनी पोजीशन को रोल ओवर करते हैं, मई का कॉन्ट्रैक्ट को बेच के हम आगे जून का कॉन्ट्रैक्ट ले लेते हैं। पर ऐसा पर इससे हुआ क्या, प्रॉब्लम क्या हुई, जो मई और जून के कॉन्ट्रैक्ट्स के बीच में ना स्प्रेड आ गई, ठीक है, स्प्रेड में इंक्रीज होने लगा, जिसकी वजह से क्या हुआ और बाकी बायर्स ने क्या प्रेफर करा कि वो जो है ना स्क्वायर ऑफ करते हैं सीधा। उन्होंने रोल ओवर का नहीं सोचा बाकी बायर्स ने, उन्होंने सोचा कि हम यहां पर सीधा अपना जो पोजीशन है उसको स्क्वायर ऑफ करते हैं, मतलब उसको सेल करते हैं। पर वो दिक्कत कहां पर आई कि वहां पर इतने सारे सेलर हो गए और कोई भी बायर नहीं होता, इसीलिए जो प्राइसेस थे वो नेगेटिव चले गए। वो इतने नेगेटिव चले गए कि minus thirty seven dollar, minus thirty eight dollar के आसपास पर बैरल पहुंच गए। इसीलिए क्योंकि वहां पर सेलर बहुत ज्यादा हो गए और बायर बिल्कुल ही खत्म हो गए। जैसे मान लो एक एग्जांपल लो, सेलर ने बोला मैं आपको टेन डॉलर में ये सेल कर रहा हूं, पर बायर कोई भी नहीं मिला। सेलर ने बोला मैं आपको फाइव डॉलर में ये सेल कर रहा हूं, पर फिर भी बायर कोई नहीं मिला। अब सेलर ने कहा कि मैं आपको पैसे दे देता हूं पर आप ये परचेज कर लो, फिर भी बायर कोई नहीं मिला। इसी कारण से जो यहाँ पे मई का कॉन्ट्रैक्ट था वो नेगेटिव चला गया। और जो हम फाइनेंशियल रिपोर्ट में देख रहे हैं, काफी जगह हमने जो रिपोर्ट में देखा वहां पर बोल रहे हैं कि क्रूड ऑयल प्राइस नेगेटिव गया है। दोस्तों क्रूड ऑयल प्राइस अभी नेगेटिव नहीं गया, हमने देखा है क्रूड ऑयल प्राइस अब जो इस टाइम इस टाइम जो है जून का कॉन्ट्रैक्ट आ गया है वो अभी भी पॉजिटिव है अराउंड 24 डॉलर के आसपास। तो क्रूड ऑयल प्राइस जो है वो नेगेटिव नहीं गया है, सिर्फ मई कॉन्ट्रैक्ट का जो प्राइस है वो नेगेटिव गया है। तो यहां पर दोस्तों जो आपको कंफ्यूजन थी कि क्रूड ऑयल नेगेटिव हुआ है, उसकी कंफ्यूजन मैंने आपकी क्लियर कर दी है। तो मैं एक और बात आपको बताऊंगा कि क्रूड ऑयल प्राइस जो है ना वो काफी टाइम से करेक्ट हुए हैं और आप सिर्फ एक्टिव कॉन्ट्रैक्ट्स पर देखिए, जो अब मैंने आपको बताया जून का कॉन्ट्रैक्ट है वो अभी भी पॉजिटिव है। और अगर हम इंडियन पर्सपेक्टिव की बात करें ना तो हमें ब्रेंट कॉन्ट्रैक्ट को देखना होता है। तो हमें जो है हम ब्रेंट को फॉलो करते हैं तो अभी भी ब्रेंट 24 टू 25 पर डॉलर पर बैरल जो है 25 डॉलर पर बैरल ट्रेड कर रहा है। सो, अब मैं आई होप कि आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी कि जो क्रूड ऑयल है वो मई का जो कॉन्ट्रैक्ट था वो नेगेटिव हुआ है, क्रूड ऑयल के प्राइस अभी नेगेटिव नहीं हुए हैं। सो, अगर आपको वीडियो ये समझ आई है तो वीडियो को जरूर लाइक करें, जिससे यूट्यूब ये वीडियो बाकी सबको भी दिखाएगा, और वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं।